आज हम लोग बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक बे बात करने वाल है कि what is the concept of percentile बहुत लोगों ने पूछ दिया है, बहुत सारे students ने बहुत parents भी फॉन कर रहा है कि सर ये percentile का मतलब किया है, किसी का 45 percentile आया है, किसी का 90 आया है ये online exam करना था, तो एक दिन में 10 लाग 12 लाग student का online exam लेना possible नहीं था तो इसको क्या क्या है कि कई दिन में बांट दिया गया और एक दिन में 2 slot बनाए गए तो इस बार 4 दिन लिया गया exam, 2 slot यानि total 8 number of papers हो गए तो हर paper का label अलग-अलग हो सकता है, ठीक है, ये same तो होगा नहीं different different label के papers आया है, तो different different label के paper में different different score करेगा student तो एक जैसे rank कैसे आएगा, तो फिर इसको कैसे decide किया जाएगा, इसलिए percentile के concept को लाया गया, ठीक है For example, कि first day first lot में किसी student ने लाया 324 number, suppose that, out of 360 तो उस दिन का वो 100 percentile हुआ, first day first lot में 324 number student लाया, वो उस दिन का topper student लाया, उसको 100 percentile दिया गया, suppose करो second day second slot या first lot में किसी student रे लाया 350 number, तो वो 350 number out of 360 लाया, तो उस दिन का वो topper हुआ, तो कहा 350, कहा 324, दोनों में फर्क राना, तो कैसे दोनों को equate किया जाएगा, तो इसके लिए percentile को लाया गया था, ठीक है तो अब जैसे कई slots हुए, तो कई slots में कई topers आएंगे, कई hundred percentile वाले student आएंगे, तो इनके rank को कैसे decide किया जाएगा तो NTA ने एक rule रखा है, कि इनके physics, chemistry, math के percentile को देखा जाएगा, अगर suppose करें, दस student का hundred percentile आया है, तो उन दसों का देखा जाएगा, कि math में सबसे आगे कौन है, जो लोग math में आगे रहेंगे, उनको आगे कर दिया जाएगा, अगर वो math में बराबर है, तो फिर physics check किया जा जाएगा, उसके बाद फिर age difference देखा जाएगा, और इससे हो decide किया जाएगा, कौन first ranker हुआ, ठीक है, अब हम जानते हैं, जो आपका question है, कि आपका 90 percentile है, तो आपका rank कितना हुआ, ठीक है, सबसे पहली बात ये जानना है, कि percentile का मतलब है, उसको आप short में समझा, तो ये स 90 percent लोगों से आप आगे हो, इनते लोगों को पीछे छोड़ दिये, और 10 percent आप पीछे चल रहे हो, ठीक है, इसको निकालने का एक formula है, वो मैं बता रहा हूँ, आप एक काम करो, कि कोई paper ले लो, मतलब column copy ले लो, मैं जो formula बता रहा हूँ, उस पर आप calculate करो, और इसको मुझ यह है कि 100 minus your percentile divided by 100 into total number of candidate appear in this year, ठीक है, is equal to your rank, फिर से में repeat कर रहा हूँ, 100 minus your percentile divided by 100 into total number of candidate appear in this exam is equal to your rank, ठीक है, for example, अगर आपका percentile आया है 90, तो इसका क्या मतलब हो, कितना rank आया है आपका, ठीक है, तो आप 100 minus 90 divided by 100 into, इस बार करीब बालो, 10 lakh student appear हूँ है, ठीक है, एप्रॉक्स में माल लाता है, और 10 lakh, तो 100 minus 90 divided by 100 into 10 lakh, आता है आपका करीब 1 lakh, हाँ, 1 lakh आ रहा है, तो यह 1 lakh आपका rank हो ग 85 percentile, 85 percentile का मतलब क्या हो, 100 minus 85 divided by 100 into 10 lakh, यानि करीब 1 lakh आ रहा है, ठीक है, किसी ने 75 लाए, किसी ने 70 लाए, 70 लाए तो उनका आ रहा है, करीब 3 lakh, ठीक है, तो मतलब कुछ लोग सोच रहे थे ना, कि 90 percentile आ बहुत आ गया, 85 percentile आ बहुत हो गया, हावा में उड रहे थे, तो हा ठीक है, आप इसे rank निकालो, rank decide करो, और एक और exam होने वाला है, उसकी तैयारी में लग जाओ, क्योंकि NTA आपको दोनों मौका दिया है, ठीक है, दोनों मौका दिया है, कि आप ये exam भी दो, वो भी exam दो, ठीक है, और इसमें average नहीं निकाला जाएगा, इसमें best लिया जागा अगला exam जरूर देना आप, उसके लिए अभी आपके पास 65-70 दिन बचे हुए हैं, आप तैयारी में लग जाओ, ठीक है ना, I hope कि आप percentile निकालना सी गया है, ठीक है ना, मैं फिर से repeat कर रहा हूँ, 100 minus your percentile divided by 100 into total number of candidate appeared in this exam is equal to your rank, आपका जो भी rank आता है, मुझे comment करके कर का दो भी आने रहा, कि ईपका जाओ के कि एन में लुक है, अर खो, अरूवा ही आने व हुए है, आने लग पर दो आपरें बचरणाग सवारों को रोच वार्दोराने वे, ज Michigan 25-30 देना जॉका क llevar यादक questa आता है, एन शे एन तोavvy